नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका Good Morning India में। उत्तर प्रदेश में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव का सेमीफाइनल माने जा रहे पंचायत चुनाव के पहले चरण के तहत आज से 18 जिलों में 2.21 लाख से ज्यादा पदों के लिए मतदान हो रहा है। मतदान सुबह 7 बजे से शुरू होकर शाम 6 बजे तक चलेगा। जिला पंचायत सदस्य, क्षेत्र पंचायत सदस्य, ग्राम प्रधान और ग्राम पंचायत वार्ड सदस्य के 2.21 लाख से अधिक पदों के लिए 3.33 लाख से ज्यादा उम्मीदवार मैदान में है। चार चरणों में होने वाले चुनाव के पहले चरण में अयोध्या, आगरा, कानपुर, गाजियाबाद, गोरखपुर, जौनपुर, झांसी, प्रयागराज, बरेली, भदोही, महोबा, रामपुर, रायबरेली, श्रावस्ती, संत कबीरनगर, सहारनपुर, हरदोई और हाथरस जिलों में मतदान हो रहा है। वहीं क्षेत्र पंचायत सदस्य के 19,313 पदों के लिए इक्यासी हजार से ज्यादा उम्मीदवार, ग्राम प्रधान के लिए 14,000 से ज्यादा पदों के लिए 1 लाख से ज्यादा प्रत्याशी और ग्राम पंचायत वार्ड सदस्यों के लिए 1,86,000 से ज्यादा पदों के लिए 1,26,000 से ज्यादा उम्मीदवार मैदान में हैं। पंचायत चुनाव के पहले चरण में आगरा में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था कर दी गई है। मतदान कोविड नाइन्टीन संबंधित कड़े प्रोटोकॉल के बीच हो रहा है। इस दौरान मतदाताओं को मास्क लगाना और सामाजिक दूरी बनाए रखना अनिवार्य है। आयोग ने मतदान केंद्रों के बाहर छह छह फुट की दूरी पर घेरे बनाने का आदेश भी जारी किया है, जिसके अंदर रहकर ही मतदाता मतदान कर रहे हैं। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों पर काबू पाने के लिए महाराष्ट्र में अगले 15 दिन के लिए घोषित नए सख्त कदम बुधवार रात से प्रभाव में आ गए। lockdown जैसी पाबंदियां रात 8 बजे से प्रभाव में आ गई, जो 1 मई को सुबह 7 बजे तक लागू रहेगी। लेकिन सरकार के इस ब्रेक द चेन अभियान का कुछ खास असर लोगों पर पड़ता दिखाई नहीं दे रहा है। पाबंदी के बावजूद लोग अभी भी अपनी मनमानी करते हुए दिख रहे हैं। महाराष्ट्र में बुधवार रात 8 बजे से lockdown जैसी पाबंदियां लागू हो गई, फिर भी 8:30 बजे करीब अंधेरी स्टेशन के बाहर भारी भीड़ देखने को मिली। लोग अपनी सुरक्षा को लेकर बेफिक्र रहे और प्रशासन बेपरवाह रहा। उधर राज्य में हर दिन पचास हजार से ज्यादा संक्रमण के नए मामले दर्ज किए जा रहे हैं। बुधवार को coronavirus संक्रमण के अट्ठावन हजार से ज्यादा नए मामले सामने आए, जबकि 278 और संक्रमित की मौत हो जाने से कुल मृतकों की संख्या बढ़कर अट्ठावन हजार से ज्यादा हो गई है। महाराष्ट्र में 11 अप्रैल को संक्रमण के तिरसठ हजार से ज्यादा मामले सामने आए थे, जो सबसे ज्यादा संख्या है। राज्य में अब तक कुल 35 लाख से ज्यादा लोग संक्रमित हैं, जिनमें से उनतीस लाख से ज्यादा मरीजों को ठीक होने के बाद अस्पताल से छुट्टी मिल गई है। वहीं राज्य में अभी 6 लाख से ज्यादा संक्रमितों का इलाज जारी है। और ये खबर आप सभी के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। करीब 15 दिन के बाद गुरुवार को तेल कंपनियों ने पेट्रोल डीजल की कीमत में कटौती कर लोगों को थोड़ी सी राहत दी है।
गुरुवार को दिल्ली में पेट्रोल प्रति लीटर 16 पैसे और डीजल 14 पैसे प्रति लीटर सस्ता हो गया है। इससे पहले लगातार 15 दिनों तक पेट्रोल डीजल के दाम में कोई बदलाव नहीं हुआ था। कल कच्चे तेल के अंतर्राष्ट्रीय बाजार में करीब पांच फीसदी की तेजी दर्ज की गई। ब्रेंट क्रूड छियासठ दशमलव पाँच दो डॉलर प्रति बैरल के आसपास और डब्ल्यूटीआई क्रूड तिरसठ दशमलव शून्य तीन डॉलर प्रति बैरल के आसपास चल रहा है। गुरुवार को दिल्ली में पेट्रोल प्रति लीटर सोलह पैसे सस्ता होकर नब्बे दशमलव पाँच छह रुपए से नब्बे दशमलव चार शून्य रुपए आ गया है। डीजल भी चौदह पैसे प्रति लीटर सस्ता होकर अस्सी दशमलव आठ सात रुपए से घटकर अस्सी दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर पर आ गया है। इसी तरह मुंबई में पेट्रोल की कीमत में भी गिरावट देखने के लिए मिली है। कोलकाता में भी पेट्रोल और डीजल की कीमतों में गिरावट देखी जा सकती है। इसके अलावा चेन्नई में भी पेट्रोल और डीजल की कीमतों में गिरावट देखी गई है। गौरतलब है कि इससे पहले फर-, फरवरी में पेट्रोल डीजल लगातार महंगे हुए थे। देश के कई राज्यों में जब विधानसभा चुनाव का समय आया तब पेट्रोल डीजल में कुछ राहत मिलती मार्च में देखी। फरवरी में करीब 16 बार पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ाए गए थे और इससे पेट्रोल चार दशमलव सात चार रुपए महंगा हो गया था। इसी तरह डीजल चार दशमलव पाँच दो रुपए तक महंगा हो गया था, लेकिन इसके बाद इनके दाम में तीन बार कटौती हुई, जिससे पेट्रोल इकसठ पैसे और डीजल साठ पैसे सस्ता हो गया है। जीएसटी में शामिल करने की मांग भी लगातार तेज है। पेट्रोल डीजल के दाम आसमान छूने लगे तो इस बात के लिए मांग बढ़ने लगी कि इन्हें जीएसटी में शामिल किया जाए ताकि इनके दाम में भारी कटौती हो सके। एक अनुमान के अनुसार पेट्रोल के दाम जीएसटी में आए तो ये अचानक पिछहत्तर रुपए लीटर तक आ सकता है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने तो यहां तक कह दिया था कि वो इसके लिए तैयार हैं कि जीएसटी काउंसिल में चर्चा हो, लेकिन अभी ये इतना आसान नहीं लगता और इस पर अंतिम निर्णय जीएसटी काउंसिल को ही लेना है। यानी कि अगर अनुमान जो लगाए जा रहे हैं वो सही साबित होते हैं तो वाकई आम जनता का इससे काफी ज्यादा भला हो सकता है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए Newz World India के साथ।